So hello everyone, welcome to the session, good evening all of you. मैं राहुल मिश्रा करता हूं आप सभी का वेलकम, अभिनंदन आपकी अपनी सुपर कोचिंग टेस्टबुक में। तो एक बार दोस्तों जल्दी जल्दी सब लोग क्लास में जुड़ जाते हैं और क्लास की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर शाम शाम के सात बज गए हैं और सात से आठ तक अपनी ये क्लास है। सो सभी लोग मुझे बताएं क्या मेरी साउंड आप तक क्लियर आ रही है, क्या आवाज क्लियर आ रही है? Guys everyone tell me, is the sound clear? Absolutely आवाज क्लियर है क्या? चलो ठीक है, साउंड वाउंड सब क्लियर है। चलेगा गाइस, तो शुरू कर लेते हैं आज का सिलसिला प्रश्नों का। और शाम के सात बज चुके हैं और एक घंटे की क्लास आपकी होने वाली है। तो जल्दी जल्दी सेशन को सब लोग लाइक और शेयर कर देंगे दोस्तों के साथ। और यहाँ पे हम शुरू करने वाले हैं आज का सिलसिला, यानी कि शाम के सात बजे के प्रश्नों का सिलसिला शुरू करने वाले हैं, ठीक है। So everyone welcome to session. Shivani ji good evening dear, welcome to session. चलिए सब लोग जल्दी जल्दी क्लास में जुड़ जाते हैं गाइस और सेशन की यहाँ पे शुरुआत करेंगे हम लोग। आप सभी का यहाँ पे Rrb je के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो गाइस ये मेरा टेलीग्राम का चैनल है, आप सभी लोग फॉलो कर लीजिएगा। और आज का जो सेशन है guys that is based on the fluid mechanics. आज का जो सेशन मेरा है, हमारा है, वो किस पे बेस्ड है? फ्लूइड मैकेनिक्स पे बेसिकली बेस्ड है। आज का हमारा सेशन बेसिकली फ्लूइड मैकेनिक्स के ऊपर बेस्ड है, <coughs> ठीक है, ठीक है। Good evening, good evening, welcome welcome Achyutan ji, welcome Abhishek ji. तो गाइस ये मेरा टेलीग्राम का चैनल है राहुल मिश्रा सर टेस्टबुक और testbook engineering, आप इसे ज्वाइन कर लेंगे, आपको काफी सारा फायदा इससे काफी सारा एडवांटेज यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है डियर। चलिए तो शुरू करते हैं आज का सिलसिला प्रश्नों का। और गाइस Rrb je के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करने वाले हैं, जिसमें हम जिसमें मैंने प्रीवियस ईयर के फ्लूइड मैकेनिक्स के क्वेश्चन यहाँ पे लिए हैं आप सबके लिए। Yes definitely I will tell you Achyutan ji, please message me on Telegram, I can not recommend here, okay, please message me on Telegram, I will tell you there. So yes, uh, it is RRB JE PYQs that is based on fluid mechanics only. So today's session is based on fluid mechanics only. Okay. Now, if you want to get the course, अगर आप अगर आप में से कोई भी बच्चा इंटरेस्टेड है डिटेल में पढ़ने के लिए और कोर्स लेना चाहता है सुपर कोचिंग AEJ का, पूरा डिटेल में अगर आपको प्रोसेस पढ़ना है, लाइक विद द जीरो से आपको हीरो बनना है, तो गाइस उसके लिए आपको टेस्टबुक की वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पे ae je mechanical का लिंक दिखेगा और आपको मिलेगा ये पूरा सुपर कोर्स बहुत ही आसान प्राइस में। अगर आप मेरा कोड यहाँ पे यूज करते हैं RMISHRA, जैसे आप मेरा कोड यूज करेंगे RMISHRA, आपको पूरा कोर्स एक्स्ट्रा वैलिडिटी के साथ सुपर डिस्काउंट पे मिल जाएगा। तो सो जो जो बच्चे डिटेल में तैयारी करना चाहते हैं वो इसको अवेल कर सकते हैं। चलिए गाइस, तो जल्दी से जल्दी इसको अपना बना लीजिए और तैयारी में जुट जाइए। चलिए पहला क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। टेस्टबुक की सुपर कोचिंग का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा और this question is totally based on the, I told you this question is totally based on the fluid mechanics session, ठीक है। <coughs> चलिए सभी लोग आंसर करिए जल्दी जल्दी everyone. And guys, please like and share the session with your friends so that they can join the session. Yes, rise on depression, rise or depression of liquid. Guys, we are having another class from 8 to 9. We are having another class from 8 to 9 that is based on industrial engineering for Tata Steel. So do attend that class. That will be very beneficial. आप सबके लिए बहुत profitable होगा, बहुत beneficial होगा, सब join करेगा. The rise or depression of a liquid in a tube due to surface tension with increase in size of the tube. आप सबको पता है गाइस, देखिए यहाँ पर कि अगर ये क्या पूछा है कि जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक ट्यूब है ना, एक पतली सी ट्यूब है आपके पास, इसको आपने किसी पानी में डाल डिप कर दिया, किसी वाटर में आपने क्या कर दिया, डिप कर दिया। अगर मैं इस ट्यूब की डाया को बढ़ाऊं तो इसमें जो कैपिलरी का राइज होगा वो कम होगा, कैपिलरी का राइज कम होगा। क्यों? क्योंकि कैपिलरी राइज या फॉल क्या होता है गाइस, यहाँ पे four sigma cos theta by rho g D, यानी कि जो हाइट है कैपिलरी राइज और फॉल है that is inversely proportional to diameter of the tube. तो अगर डायमीटर इंक्रीज करेगा तो जो राइज और डिप्रेशन है वो क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। क्लियर? अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Good evening everyone, welcome to session. Good evening Payal. चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Parag ji good evening dear, welcome. चलिए गाइस तो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फटाफट आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर जल्दी जल्दी। A fluid flows in which the density of fluid doesn't change uh, during the flow is called. A fluid flow in which the density of the fluid does not change during the fluid flow is called A, incompressible, uniform, compressible, non-linear. So guys देखिए कोई फ्लूइड जो होता है बेसिकली वो इनकम्प्रेसिबल होता है when the density do not change. We simply know that any fluid is said to be an incompressible fluid when the density do not change. But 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 with respect to what? Good evening Deepak, good evening. But with respect to what? Guys, a fluid is said to be incompressible when the density do not change with pressure. Means rate of change of density <coughs> with pressure is zero. If this condition follows, we said that we says that the fluid is incompressible. हम क्या बोलते हैं, फ्लूइड क्या है, इनकम्प्रेसिबल है। तो अगर फ्लो में कोई भी फ्लूइड का फ्लो हो रहा है और वहां पे फ्लूइड की डेंसिटी चेंज नहीं हो रही है from inlet to exit, then we can call it as a incompressible flow, हम इसे बोल लेते हैं। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं डियर। देखिए क्वेश्चन की जो स्टार्टिंग है वो थोड़ा सा भी आ, कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, फिर कुछ मीडियोकर क्वेश्चन आएंगे, फिर उसके बाद न्यूमेरिकल आएंगे। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन को अरेंज किया है। ये सारे क्वेश्चन गाइस आरआरबी या तो जूनियर इंजीनियर में पूछे गए हैं और या तो आरआरबी सीनियर सेक्शन इंजीनियर के क्वेश्चन है सारे के सारे। Fluid rise in thin capillary, also known as capillary action, is by the virtue of uh, virtue of which of the following fluid property? Okay, बताइए क्या आंसर आएगा? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। So fluid rise in thin capillaries, also known as capillary action, is by the virtue of which of the following fluid properties? Good evening Nitish, good evening. So guys, जो फ्लूइड्स, जो फ्लूइड हमारा राइज करता है थिन कैपिलरी में, या फिर इसे जिसे हम कैपिलरी एक्शन भी बोलते हैं, ये किस प्रॉपर्टी की वजह से होता है? तो ये होता है गाइस पृष्ठ तनाव की वजह से, जिसको हम बोलते हैं सरफेस टेंशन। जो हिंदी वाले बच्चे ध्यान रखिएगा, ये क्या होता है, पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन इसे ही बोलते हैं। सरफेस टेंशन की वजह से क्या होता है, कैपिलरी का राइज होता है या फॉल होता है। कैपिलरी एक्शन जो होता है वो सरफेस टेंशन की वजह से होता है, ठीक है, यस। तो आ जाएगा this option is correct, surface tension correct option आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, द विस्कोसिटी ऑफ अ गैस। बताइएगा इस फास्ट, जल्दी जल्दी, the viscosity of a gas. Theoretical question थोड़ा सा जल्दी कर लेंगे, बाकी न्यूमेरिकल क्वेश्चन थोड़ा सा टाइम लगाएंगे। गैस की viscosity increases with increase in temperature.
B, C. Simran Pradhan साहब बोल रहे हैं सी आएगा। इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर, टेम्परेचर पे इंडिपेंडेंट ही नहीं है दोस्त। अच्छा, पिछले क्वेश्चन का आंसर आपने किया, very good. Okay, yes yes sure you can come in dear, sure you can join, don't need to ask. So uh, viscosity of the gases dear increases with increase in temperature. Pavitra Sahu ji, good good evening, good evening. चलिए, सो देखिए यहाँ पे गाइस गैसेस हैं, गैस है यहाँ पे, तो यहाँ पे बहुत सारी गैस है ना। When you increase the temperature, when you increase the temperature, जब आप टेम्परेचर को बढ़ाते हैं, जब आप हीट सप्लाई करते हैं, तो गैसेस को, गैसेस के मॉलिक्यूल को हीट मिलती है और उनका टेम्परेचर बढ़ जाता है। जब टेम्परेचर बढ़ता है तो गैस के मॉलिक्यूल भागने की कोशिश करते हैं, एक दूसरे से दूर भागने की कोशिश करते हैं। जब भागने की कोशिश करते हैं तो मॉलिक्यूलर एजिटेशन बहुत बढ़ जाता है। क्या बढ़ जाता है? एजिटेशन बहुत बढ़ जाता है। एजिटेशन यानी कि एक तरह से देखो तो जिसे बोलते हैं स्टेट ऑफ डिलेमा, कंफ्यूजन बहुत बढ़ जाता है, यानी कि कियोस बढ़ जाता है और मॉलिक्यूल आसानी से एग्जिट नहीं कर पाते। जैसे फॉर एग्जांपल एक रूम में डेढ़ सौ लोग हैं और अचानक से आग लगा दी जाए तो लोगों में कियोस मच जाएगा, लोग भागने की कोशिश करेंगे बट भाग कोई नहीं पाएगा, आपस में टकरा के ही लोग मर जाएंगे ना। तो वो कियोस है, एजिटेशन है, मॉलिक्यूलर एजिटेशन बढ़ जाता है और इसी वजह से गैस को फ्लो होने में दिक्कत होती है और गैस फ्लो नहीं हो पाती, तो उसकी विस्कोसिटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है जब टेम्परेचर बढ़ता है। Guys with decrease with increase in temperature, ये जो होता है ये किसके लिए होता है? लिक्विड्स के लिए। किसके लिए होता है? लिक्विड्स के लिए। लिक्विड जो होते हैं उनकी विस्कोसिटी क्या होती है? डिक्रीज होती है जब टेम्परेचर इंक्रीज होता है। जो लिक्विड होते हैं उनकी विस्कोसिटी डिक्रीज होती है जब टेम्परेचर इंक्रीज होता है। कौन है भाई? राम आशीष कुमार जी, फ्लूइड मैकेनिक्स से और कौन सा dear? Welcome to session. Aditi, welcome to session. चलिए, तो ये क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा this one, increase with increase in temperature. और अगर ये लिक्विड होता तो ऑप्शन आ जाता ए। हाँ बिल्कुल, परमिशन लेने की जरूरत किसी को नहीं है यार, दो तीन लोगों को नहीं, किसी को नहीं है। The volumetric change of a fluid caused by resistance is known as. All the question I have taken from fluid mechanics and all the question, all the question I have taken that is either from RRB JE or from RRB SSE exam. Like this question, RRB JE exam 29th of August 2015. HPCL, NPCL, NPCIL, Gujarat PSC, MP Sub Engineer, everywhere it is asked. Answer करिए इसका क्या हो जाएगा? Yes, the volumetric change of fluid caused by resistance is known as. So guys आपको पता है कि यहाँ पे देखिए जो आपका बल्क मॉडुलस होता है ना, जो आपका बल्क मॉडुलस होता है वो क्या होता है? Change in pressure upon change in volume upon initial volume, यानी कि hydrostatic stress upon volumetric strain, ये होता है बल्क मॉडुलस। और वन अपॉन बल्क मॉडुलस ये होता है आपका कंप्रेसिबिलिटी। क्या होता है? Compressibility. One upon bulk modulus क्या होता है? Compressibility. The volumetric change of fluid caused by resistance is known as, यानी कि अगर आ, किसी Suppose that आप किसी मटेरियल की वॉल्यूम में चेंज करना चाहते हैं, किसी सब्सटेंस के वॉल्यूम में आप चेंज करना चाहते हैं, तो उसका वॉल्यूम कम चेंज होगा अगर उसकी कंप्रेसिबिलिटी ज्यादा नहीं है। अगर that, if that is not compressible, अगर वो ज्यादा for example liquid, liquid is not compressible, the compressibility of liquid like water is very low, compressibility of liquid is close to zero, very low at a given pressure. So अगर आप लिक्विड को कंप्रेस करना चाहते हैं तो उसमें कोई वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन नहीं आएगा। तो कंप्रेसिबिलिटी ही वो वजह है जो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन या तो होने देती है या तो नहीं होने देती। तो कंप्रेसिबिलिटी ही वो वजह बन जाती है क्योंकि तुम ही हो, ठीक है। तो ऑप्शन आ जाएगा सी आ जाएगा। क्या आ जाएगा? सी ऑप्शन आ जाएगा। तो आप सभी को पता है गाइस कि गैसेस की कंप्रेसिबिलिटी बहुत ज्यादा होती है। अगर मैं बात करूं वाटर की, तो जो वाटर है ना वो इनकम्प्रेसिबल होता है up to certain pressure. Water क्या होता है? इनकम्प्रेसिबल होता है अप टू सर्टेन प्रेशर। लेकिन अगर वाटर पे आप लगाएंगे, अगर आप H2O पे यानी कि लिक्विड पे अगर आप प्रेशर लगाएंगे ग्रेटर देन 100 बार, अगर आप वाटर पे 100 बार का प्रेशर लगाएंगे तो वाटर की डेंसिटी में चेंज होता है 0.5% का। अगर आप 100 बार का प्रेशर लगाएंगे, इससे ऊपर का प्रेशर लगाएंगे तो वाटर की डेंसिटी में चेंज हो जाता है 0.5% का। But as compare to this pressure, like 100 bar means 1 crore pascal, 1 crore pascal, 1 crore pascal के 1 करोड़ पास्कल के प्रेशर के रिस्पेक्ट में वाटर की डेंसिटी 0.5%, आधे परसेंट चेंज हुई है। So you can neglect it. That is why we treat water as an incompressible fluid. Actually the water is not incompressible, but we can treat the water as an incompressible fluid because up to that pressure the water will remain incompressible. इस प्रेशर तक वाटर क्या रहेगा? इनकम्प्रेसिबल रहेगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Good evening dear, good evening Preeti ji, good evening Vasant, good evening. क्या नाम है इनका? पवित्र जी, सही हो अब? अब ठीक हो? हम्म the desirable property of any practical fluid, बताइए क्या होगा? Desirable property of any practical fluid, practical means real. कहां गया बे? Practical means real, practical fluid मतलब real fluid. So real fluid के अंदर there is viscosity, there is surface tension and there and the real fluid is compressible. The real fluid is always compressible. Ideal fluid you can treat incompressible, but real fluid is always compressible. Guys, whenever you say ideal fluid is incompressible, always remember, whenever we say that ideal fluid is incompressible, we mean simply uh, like ideal liquid, because ideal gas is compressible. Compressibility factor for ideal gas like air is 1. Okay, so uh, ideal gas is uh, not incompressible. Actually, ideal liquid is incompressible. So all of the above आपका आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में आते हैं।
प्रताप जी एक चीज, एक मिनट रुकते हैं। प्रताप जी आपने जो बोला for ideal in viscous incompressible irrotational, ये थर्ड वाला कहां पढ़ा है दोस्त आपने? Ideal fluid must be irrotational, ये कहां पढ़ा है आपने? हम्म, आइडियल फ्लूइड इररोटेशनल होता है। अगर आइडियल फ्लूइड इररोटेशनल होता तो एयर कंप्रेसर कैसे हम चलाते? हाँ दोस्त, अगर आइडियल फ्लूइड इनकम्प्रेसिबल होता तो हम एयर कंप्रेसर एयर कंप्रेसर कैसे चलाते? आइडियल फ्लूइड इररोटेशनल नहीं होता बर्नौली इक्वेशन में। अरे आइडियल फ्लूइड की बात नहीं कर रहे हैं डियर, आइडियल फ्लूइड कैसे इरोटेशनल हो जाएगा? आइडियल फ्लूइड इरोटेशनल कैसे हो जाएगा? आइडियल यार रोटेशनल इरोटेशनल फ्लूइड की प्रॉपर्टी थोड़ी ना है। रोटेशनल इरोटेशनल तो इस बात पर डिपेंड करता है कि तुम फ्लूइड को नचाना चाहते हो कि नहीं, एक्सटर्नल कोई फोर्स लगाना चाहते हो कि नहीं, वो फ्लूइड की कोई सेल्फ प्रॉपर्टी थोड़ी ना है। जब हम किसी फ्लूइड की कैरेक्टरिस्टिक्स को डिफाइन करते हैं तो हम फ्लूइड की इंटरनल प्रॉपर्टी को डिफाइन करते हैं। विस्कोसिटी, इनकम्प्रेसिबिलिटी, ये फ्लूइड की इंटरनल प्रॉपर्टी है, इरोटेशनल थोड़ी ना। वो तो बर्नौली में आप लगाओगे ना कि फ्लो इरोटेशनल है। आइडियल। अब अब अच्छा आप किसी से बोलोगे कि एयर इरोटेशनल है, एयर इरोटेशनल है, क्या ये सही है? अब आप बोलो एयर इरोटेशनल है, क्या ये सही है? नहीं। The rise of fall of head H in a capillary tube of diameter D and liquid surface tension sigma and specific weight W is equal to, तो मैंने आपको क्या बताया कि राइज या फॉल जो कैपिलरी का हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, four sigma cos theta divided by rho into G into D. Rho into G क्या हो जाएगा, स्पेसिफिक वेट आ जाएगा। क्लियर? तो आ जाएगा डब्ल्यू डी। तो कहां गया फोर सिग्मा कॉस थीटा, तो कॉस थीटा मान लीजिए कॉस थीटा थीटा जीरो ले लीजिए, तो कॉस थीटा कितना हो जाएगा, कॉस जीरो वन हो जाएगा, क्योंकि क्या बोला है लिक्विड की सरफेस पे, तो अगर कोई क्लीन ग्लास ट्यूब है और एकदम प्योर वाटर है, प्योर सब्सटेंस है, तो उसका जो एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट होता है वो क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, यस डियर, <clears throat> बिल्कुल प्रताप जी आपने सही बोला, लेकिन वो बर्नौली इक्वेशन के लिए एप्लीकेबल है। तो क्या हो जाएगा, four sigma by rho D हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। यस, <coughs> अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Good evening mister M Tushar ji, good evening यार, गलती हो गई प्रभु, क्षमा करें प्रभु, क्षमा में हम। Naveen ji good evening dear, माफ किए, thanks sir. आप अगर माफी ना, अगर आप माफ ना करते तो मेरे दिल में ये संदेह रह जाता कि आपने हमें माफ नहीं किया। If one of the end of the glass capillary tube is immersed in a liquid with stronger adhesion than cohesion, यानी कि ग्लास ट्यूब को जब इसमें डुबाया गया पानी में, तो दिया है कि जो एडहेशन है वो स्ट्रॉन्गर है कोहेशन से, यानी कि जो पानी के बीच का कोहेसिव फोर्स है वो क्षीण है, कम है, जो एडहेशन फोर्स है वो ज्यादा है, उसकी महत्ता है वो ज्यादा है, जो कोहेसिव फोर्स है वो क्षीण है यानी कि कम है। तो क्या होगा, जो डोमिनेट करेगा वो ज्यादा, जो जिसकी बहुमत जिसका ज्यादा उसकी सरकार बनेगी। तो क्या होगा, एडहेशन ज्यादा होगा तो ये पानी अंदर राइज करना स्टार्ट कर जाएगा, liquid would rise in the capillary. अगले क्वेश्चन पे आते हैं डियर। अगला क्वेश्चन ये है आपका, आंसर करिएगा क्वेश्चन का, आंसर करिए। ए आएगा, आंसर करो भाई, ए आएगा क्या? सभी का आंसर ए आ रहा है, वेरी गुड। तो क्या पूछा है आपसे guys, determine the shear stress. क्या बोला है? Shear stress. Shear stress क्या होता है? Mu du by dy, du by dy, और you can write mu v by y. Clear? So mu यहाँ पे क्या दिया है देखो, पहले यूनिट जरूर चेक कर लेना। यूनिट दिया है न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर, यानी कि पास्कल सेकंड दिया है। पास्कल सेकंड यानी कि डायनेमिक विस्कोसिटी की एसआई यूनिट। तो क्या है ये, टू दिया है आपको इनटू वी वेलोसिटी कितना दिया है गाइस, वेलोसिटी आपको दिया है वन मीटर पर सेकंड, और वाई सेपरेशन कितना दिया है दोनों प्लेट के बीच में, दो प्लेट हैं जिसके बीच में लिक्विड भरा हुआ है लाइक दैट, इनके बीच का जो सेपरेशन है वो कितना दिया आपको ट्वेंटी एम एम। ट्वेंटी एम एम का मतलब होता है point zero two, point zero two metre. तो देखिए one by point zero two ये कितना आ जाएगा, फिफ्टी आ जाएगा, और फिफ्टी इंटू टू कितना हो जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। सो आपका आंसर हंड्रेड पास्कल आ जाएगा। कितना आ जाएगा, हंड्रेड पास्कल आपका आंसर आ जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। A liquid is compressed in a cylinder from a volume of 0.02 meter cube at 200 uh, Pascal ना pressure to a volume of 0.01 meter cube at 400 Pascal. The bulk modulus of elasticity of the liquid is. This question was asked in D S S B JE, RRB JE, and again Senior Section Engineer Examination NPCIL. Answer the question guys fast. C आएगा।
सी आएगा, वेरी गुड। देख लेते हैं सी आएगा या डी आएगा। देखिए गाइस, क्वेश्चन में क्या बोला है, एक लिक्विड है जिस कंप्रेस किया जा रहा है सिलेंडर में फ्रॉम अ वॉल्यूम ऑफ, यानी कि V1 आपको दिया हुआ है, V1 आपको गिवन है कितना 0.02, और कहां तक कंप्रेस कर रहे हैं V2 तक, V2 कितना है 0.01, ठीक है। एट अ प्रेशर, प्रेशर कितना है शुरू में <laughs> लाइक 200 है, और फाइनल प्रेशर कितना है गाइस 400 है ना। तो आपसे क्या पूछा है कि बल्क मॉडुलस आपको बताना है। बल्क मॉडुलस क्या होता है, change in pressure like hydrostatic stress upon volumetric strain with minus sign, with minus sign we are not interested in sign, we are interested in magnitude. Okay, so here P2 minus P1, P2 minus P1 कितना हो जाएगा 400 minus 200, this is 200 divided by change in volume, change in volume means final minus initial, 0.01 minus 0.02, 0.01 minus 0.02, it is minus of 0.01, 0.01 minus 0.02, minus of 0.01 divided by initial volume कितना है 0.02 है। तो देखिए ये ये सब कैंसिल हो जाएगा, ये 2 चला जाएगा ऊपर सीधा और मल्टीप्लाई हो जाएगा 2 से, और कितना आंसर आ जाएगा आपका 400। कितना आंसर आ जाएगा 400 पास्कल आ जाएगा, 400 पास्कल आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर? ठीक है, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं dear. Same question like same like same question, the question was from SSC JE and engineering services. Answer the question fast, answer the question everyone. Very simple question, very simple and huge chance of mistake, huge chance of mistake. B, B answer आएगा, बी आएगा और ए, डी आएगा पवित्र जी। बहुत बढ़िया, चलो देख लेते हैं। तो फिर से आपको क्या निकालना है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी निकालना है। तो del P upon del V over V करते हैं, माइनस को छोड़ दो, माइनस में हमारा इंटरेस्ट नहीं है, हमारा इंटरेस्ट है मैग्नीट्यूड में। तो देखिएगा इस प्रेशर का चेंज कितना हुआ, P2 minus P1, तो P2 कितना है 150 और P1 कितना है 50, 150 माइनस 50 कितना आ जाएगा 100, divide by del V by V। Volume में चेंज कितना है गाइस, देखिए वॉल्यूम में चेंज कितना हो रहा है 0.039, 0.039 minus 0.04 divided by initial volume कितना है 0.04।
पता है ये आ, ठीक है, देखिए गाइस लिसन वेरी केयरफुली, ये पता है 400 आंसर कहां से आया? Huge chance of mistake. Common mistake कहां पे होती है क्वेश्चन में, जरा देखो ध्यान से। ये बच्चों का जो ए आंसर आ रहा है वो कहां से आ रहा है, देखो बच्चे, बच्चों ने क्या किया, 0.039 माइनस 0.04 को लिख दिया 0.01, 100 divide by 0.01 divide by 0.04, ये सब कैंसिल हो गया, चार चला गया ऊपर, मल्टीप्लाई हो गया और आंसर आ गया 400। बट मेरे लाल 0.039 माइनस 0.04 0.01 नहीं होता, 0.039 minus 0.04, this is not 0.01, this is 0.001 divide by 0.04। ठीक है, this is the common mistake, ये कॉमन मिस्टेक है। अब देखिए यहाँ पे एक पॉइंट और बढ़ गया, एक जीरो और बढ़ गया, यानी कि 400 का 4000 हो जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, 4000 आ जाएगा। This is the common mistake point, so don't commit this mistake in exam. If you are allowed to carry calculator, listen to me very carefully. In exam, if you are allowed to carry calculator, don't trust on your brain, just trust on the calculator. In exam, if you are allowed to carry the calculator, don't trust on your brain, just trust on the calculator. Yes, और देखो जो आंसर गलत आता है, the wrong answer is first option. Wrong answer, the common mistake is always option A. कितना आंसर आएगा इसका देख लेते हैं। आज से हमने एक चीज डिसाइड करी है, मैं आपको बता दूं कि we have decided a new thing from today and onward. We have like we had I had a conversation with my team and we have decided that कि आज से जो भी कमेंट बॉक्स में ये प्योर uh, सब्सटेंस या फिर uh, इन सब की बातें करेगा ना, उसका एक स्क्रीनशॉट हमारी टीम लेगी and that screenshot will be sent to your parents कि uncle ji please look how your child is growing. कितना बढ़िया काम कर रहा है बेचारा। चलिए देखते हैं। तो पवित्र जी तैयार रहिए, स्क्रीनशॉट पहुंचने वाला है। The velocity distribution over the plate is given by u is equal to 2 by 3 y minus y square, in which u is the velocity in meter per second and the distance y is in meter above the plate. Determine the shear stress at y is equal to 0. Take dynamic viscosity of fluid as 8.63 poise. Clear? Now, I decide करते हैं यहाँ पे shear stress क्या निकालना है। Determine the shear stress at y is equal to 0. Shear stress क्या होती है guys? Mu du over dy, but here y कितना है 0, so it is at y is equal to 0. So first find out du, rate of change of velocity with respect to separation or height y. So what is this? It is a u is equal to 2 by 3 y minus y square. So what is du by dy? What is du by dy? Du by dy क्या हो जाएगा देखिए 2 by 3 यहाँ पे आ जाएगा and uh, minus uh, 2 by 3, uh, this will be 2 by 3 minus 2y. So what will be at y is equal to 0? Y is equal to 0 पे क्या आ जाएगा 2 by 3 आ जाएगा। कितना आ जाएगा 2 by 3. So mu will be what 2 by 3.
oh, sorry, uh, du by dy will be what? 2 by 3 into mu. Mu कितना गाइस यहाँ पे देखिए 8.63 पॉइज है, और देखिए आ, एक pascal second, 1 pascal second is equal to 10 poise, is equal to 10 poise. So 1 poise is equal to 0.1 pascal second. 8.63 poise is equal to 0.863 pascal second. You multiply this, you will get the answer as a like B option you will get. B option you will get. Yes, Jagmohan Dalmiya ji, आप बीसीसीआई छोड़ के आ गए? जगमोहन डालमिया जी बीसीसीआई छोड़ के आ गए आप? वेरी गुड, आपका कमेंट बिल्कुल दिख रहा है डियर, वेलकम है सेशन में। मुझे नहीं पता इतने बड़े बड़े लोग पढ़ रहे हैं, कभी ललित मोदी आ जाएंगे आईपीएल के कमिश्नर, कभी एक्स कमिश्नर, कभी डालमिया साहब आ जाएंगे बीसीसीआई के एक्स प्रेसिडेंट, अभी सौरव गांगुली सर भी आने वाले होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए डियर आंसर करिए फास्ट, जल्दी जल्दी। नहीं वो भी प्रॉब्लम में है, वो भी थोड़ा प्रॉब्लम है, वो भी आएंगे, थोड़ा प्रॉब्लम से निकल जाए तो आएंगे। करो भाई आंसर करो, आंसर करो fast. A glass of tube, glass tube of 3 mm diameter is immersed in water which is at 20 degrees Celsius. The surface tension of water is 0.0736 Newton per meter. The contact angle for water is 0 degree. How much will be the capillary rise or depression? बताइए कितना आ जाएगा इसका आंसर। कैपिलरी राइज और डिप्रेशन आपको निकालना है तो लगाइए 4 सिग्मा कॉस थीटा, लगाइए 4 sigma cos theta divide by rho into g into D. तो कॉस थीटा यहाँ पे कितना है, थीटा कितना है गाइस यहाँ पे 0 है, <clears throat> थीटा कितना है 0, तो कॉस 0 क्या हो जाएगा 1। So now 4 sigma, 4 into 0.0736, 4 sigma, uh, and again cos theta is 1. Now what is rho? क्या है, वाटर है ना, yes, rho is 1000 into 9.81 into what is d, what is diameter, diameter of the tube is 3 mm. 3 mm means 3 into 10 to the power minus 3. Solve this and tell me the answer. What is the answer here? क्या आंसर आएगा? Everyone tell me answer fast. क्या आंसर आएगा मुझे कोई बताएगा क्या? What is the answer here guys? हम्म, हाँ बिल्कुल प्रीति, आपका कमेंट बिल्कुल दिख रहा है बच्चे। ओके, uh, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर आ जाएगा 10। Preeti this is question number 13, 10 आ जाएगा। Very good, very good. Again coming to the next question.
Compressibility of air, RRB JE 2015 yellow paper, RRB JE 2015 yellow paper. Answer करो भाई। कंप्रेसिबिलिटी ऑफ एयर कितना हो जाएगा? Vasant, uh, up to 2014 2015, uh, the RRB JE uh, gives different colored paper to different student, like uh, as a as a gesture of the paper code. Like you are getting the paper code na, paper code A, paper code B, paper code C. So RRB JE used to use the different colors in instead of the paper code, like yellow paper, red paper, green paper, like that. So compressibility of air is higher, uh, sorry, greater than that of water. Air, guys, air is air is 20,000 times more compressible than water. Air is 20K, 20,000 times more compressible than water. This water is 12 times more compressible than mercury. And this water is nearly 60 times more compressible, 60 to 80 times more compressible than uh, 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 mild steel. Okay, now, so this is the greater than water. Next question. <coughs> In general surface tension, generally क्या होता है, surface tension क्या करता है? In general surface tension remains unaffected by temperature, गलत बात है। Surface tension is a very small force, it cannot sustain, it cannot sustain high heat. Surface tension बहुत छोटा फोर्स है, ये बहुत ज्यादा ऊष्मा को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा और मर जाएगा। सरफेस टेंशन क्या होगा, हीट को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। रिमेन्स अनअफेक्टेड बाय टेम्परेचर, गलत बात है। Increase with increase in temperature, ये भी गलत बात है। सरफेस टेंशन डिक्रीज होगा। Surface tension force, this is not special task force, surface tension force will decrease as a temperature increases. जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा वैसे वैसे सरफेस टेंशन क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। That is the reason that at higher temperature you can neglect the surface tension force. At higher temperature you can neglect the surface tension force. Yes, next question पे आते हैं। A perfect vacuum is obtained. Now this question is a little bit important. SSC JE 2020 shift 1, HPCL JE 2019 and RRB JE 2014. Answer the question.
Very good. Yes, perfect vacuum when absolute pressure zero. पक्का? ओह चलो, this is guys zero pressure line, this is zero pressure line. क्या है? Zero pressure line means यहां पे कोई एटमॉस्फेयर नहीं, कुछ भी नहीं, यहां पे कोई एटमॉस्फेयर नहीं, कुछ भी नहीं। Clear? Zero pressure line, here the pressure is zero. Now the pressure measured with respect to zero pressure line, इस जीरो प्रेशर लाइन से, this is also called reference line. Zero pressure line के रेफरेंस में आप जो प्रेशर मेजर करते हैं दैट इज एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्या होता है? Atmospheric pressure. Now the pressure measured with respect to atmosphere, it is called gauge pressure. क्या बोलते हैं? Gauge pressure. Now the atmospheric plus gauge, it is equal to absolute pressure. क्या होता है? Absolute pressure. Now suppose that I am going to decrease this gauge pressure, decrease this gauge pressure, I am going to decrease this gauge pressure. मैं गेज प्रेशर को गिराता गिरा रहा हूं, गिरा रहा हूं, घटा रहा हूं, घटा रहा हूं, कहां तक आया? एटीएम तक आया। Now when you reach ATM, when you reach ATM, the gauge pressure is zero. Gauge pressure क्या हो जाएगा? Zero. When you reach ATM, the gauge pressure is zero. The gauge pressure is zero. Not, it is not vacuum. Now you start decreasing the atmospheric pressure. अब आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर को डिक्रीज करना शुरू करिए। जब आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर को डिक्रीज करना शुरू करेंगे, सो इसके above positive gauge, below this negative gauge. So अगर यहां तक आपने प्रेशर डिक्रीज किया, यहां तक प्रेशर डिक्रीज किया, तो ये क्या है? नेगेटिव गेज प्रेशर, यानी कि इतना एनवायरनमेंट आपने रूम से बाहर खींच लिया। This amount of atmosphere you have you have sucked from the room. So this is the vacuum you have created, means this is negative gauge pressure. But I want perfect vacuum. मेरे को इत्तू भी इत्तू भी मेरे को एटमॉस्फेयर नहीं चाहिए। I want perfect vacuum. So I I will again decrease the, I will again increase the negative gauge pressure. मैं फिर से एटमॉस्फेरिक प्रेशर को डिक्रीज करना शुरू करूंगा। कहां तक, कहां तक, कहां तक, कहां तक? यहां तक आ जाऊंगा। Now when you will reach here, जब आप यहां पहुंच जाएंगे, जब आप यहां पे पहुंच जाएंगे तो atmospheric pressure zero, gauge pressure zero, atmospheric pressure zero, gauge pressure zero means absolute pressure zero. क्या हो जाएगा? Absolute pressure zero. So you will get a perfect vacuum only when the absolute pressure is zero. You will get perfect vacuum only when the sum of gauge pressure and absolute, the sum of gauge pressure and atmospheric pressure is zero. Or other, in other word you can say when the atmospheric pressure is equal to negative of gauge pressure, then the you will get the perfect vacuum here. <coughs> चलो भाई आंसर करो जल्दी जल्दी सब लोग फास्ट। किस पर डिपेंड करेगा dear? The sensitivity of U tube manometer, like uh, कोई यहाँ पे कोई ऐसा कुछ है here like that. So like this is your manometer and this is any, ये कुछ ऐसा है जिसमें आपने कोई मैनोमीटर कनेक्ट किया है लाइक that, ये कुछ ऐसा है यहाँ पे और आपने यहाँ पे मैनोमीटर कोई कनेक्ट किया है like that to measure the pressure. So what is the sensitivity of manometer? This angle is theta. So total length of manometer is, let us assume L. This height is H. So apply sin theta. What is sin theta? It is H by L. Sin theta is H by L. And now reverse it. L by H is equal to 1 by sin theta. Now this length upon height, it is known as sensitivity of manometer. क्या बोलते हैं? मैनोमीटर की सेंसिटिविटी बोलते हैं। This is sensitivity of manometer is proportional to 1 upon sin theta. Yes, sensitivity, sensitivity proportional to 1 upon sin theta. Very good, बहुत बढ़िया। इसे क्या बोलते हैं? एल बाई एच क्या बोलते हैं? सेंसिटिविटी। क्या होता है? Angle of inclination. अगले क्वेश्चन पे आते हैं dear. A Bourdon gauge tubes are generally made of, answer करेगा। पहले ये बताएंगे कि बॉर्डन गेज कहां पे यूज होता है और फिर बताएंगे इसका ट्यूब जनरली किससे बना होता है। This Bourdon gauge is also known as mechanical gauge. Tushar ji, मैंने कल यही क्वेश्चन मैंने कराया था कि अगर हॉट वाटर होगा ना तो उसमें फ्रिक्शनल लॉस कम होगा। हॉट वाटर अगर फ्लो हो रहा है पाइप से और उसी पाइप से कोल्ड वाटर फ्लो हो रहा है, कंडीशन सेम है, पाइप सेम है, उसी से एक हॉट वाटर फ्लो हो रहा है, एक कोल्ड वाटर फ्लो हो रहा है, तो आप देखिए जो हॉट वाटर होता है ना उसमें प्रेशर का, उसमें फ्रिक्शनल लॉस कम होते हैं। क्यों? क्योंकि डेल्टा पी आपको पता है क्या होता है, ये 32 mu V L by D square. अब अगर हॉट वाटर है, वाटर अगर हॉट है, टेम्परेचर ज्यादा है तो विस्कोसिटी कम होगी, अगर विस्कोसिटी कम होगी तो प्रेशर का लॉस कम होगा, प्रेशर ड्रॉप कम होगा, प्रेशर ड्रॉप कम यानी कि head loss due to friction कम होगा। जब head loss due to friction कम होगा तो फ्लो ज्यादा, वो ज्यादा फ्लो कर जाएगा। लेकिन अगर कोल्ड वाटर होगा तो कम फ्लो कर पाएगा क्योंकि कोल्ड वाटर की डेंसिटी जो विस्कोसिटी होगी वो ज्यादा होगी। क्लियर? यस। अब हाई प्रेशर नापने के लिए हम क्या करते हैं डियर? तो हाई प्रेशर इस बॉर्डन, बॉर्डन जो गेज है हमारा, बॉर्डन ट्यूब या बॉर्डन गेज जो है, इसे मैकेनिकल गेज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैकेनिकल गेज भी बोलते हैं। और ये हाई प्रेशर नापने के लिए यूज किया जाता है। कितना? हाई प्रेशर नापने के लिए यूज किया जाता है। और ये बनता है गाइस ब्रॉन्ज या निकल स्टील से, ब्रॉन्ज या निकल स्टील से। Question is from Telangana state PSC AE 2015 and again in RRB senior section engineer 2015।
<coughs> ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यस बिल्कुल, बहुत बढ़िया। इसका आंसर करते हैं गाइस, इसका आंसर करेंगे थोड़ा सा। अच्छा, किसी ने सही आंसर नहीं किया क्या? 480, वेरी गुड। डी। यार ये हाइड्रोस्टैटिक फोर्स जो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर पूछता है कोई तोप थोड़ी ना है, सिंपल प्रेशर ही तो है। रो जी एच तो निकालना है और रो जी एच ही निकालना है। हाँ, बस आपको जो एच लेना है वो सेंटर तक लेना है, बस इतना ही करना है। चलो निकालते हैं इसका। एक टैंक है वाटर का, has a gate, it's vertical wall. इसका एक टैंक है वाटर का जिसका जो गेट है वो वर्टिकल वॉल के फॉर्म में है, ठीक है। This is the gate, it, it is in form of vertical wall. The gate is 4 meter high and 3 meter wide. 3 meter क्या है वाइड है और 4 मीटर क्या है हाई है, ठीक है। 4 मीटर क्या है हाई है। Top, the top edge of the gate is 2 meter below the surface of the water, यानी कि यहाँ पे वाटर का सरफेस है, यहाँ पे ये वाटर का सरफेस है और जो टॉप एज है इसका वो कहाँ है, 2 मीटर नीचे। कितना है, 2 metre below. Top edge is, the top edge of the gate is 2 meter below the water level surface. आपसे पूछा what is the hydrostatic force on the gate, take specific weight of water as 10 kilo. Specific weight का मतलब गाइस क्या है, रो इंटू जी। क्या है, rho into g, specific weight है, ठीक है डियर। चलिए तो हमें क्या निकालना है, हाइड्रोस्टैटिक फोर्स निकालना है। हमको पता है गाइस प्रेशर क्या होता है, रो जी एच, यही होता है ना। प्रेशर क्या होता है, रो जी एच, और प्रेशर क्या होता है, रो जी एच, और ये होता क्या है, फोर्स अपॉन एरिया, यानी कि force upon area is equal to rho into g into h. Rho into g कितना दिया है, 10 किलो न्यूटन। क्या दिया है, 10। देखो ऑप्शन किसमें है, किलो न्यूटन में, सो इसको भी किलो न्यूटन में ही रखना है, 10 kilo newton into h. Now this is the height, height of this centre from here कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 2 एंड इसका 4 का हाफ कितना आ जाएगा, 2, 2 इंटू 2 प्लस 2 कितना आ जाएगा, 4। सो एच कितना आ गया, 4। नाउ 10 इंटू 4 कितना हो गया, 40। नाउ आपसे फोर्स पूछा है, मैं प्रेशर नहीं निकालूंगा, force you have to find out the force, so multiply with area, area से मल्टीप्लाई करेंगे, एरिया क्या हो जाएगा गाइस, देखिए यहाँ पर लाइक 2 मीटर इंटू कितना ये 3 इंटू 4, 3 इंटू 4 आ जाएगा, ठीक है। तो 10 4 आर 40, 40 इंटू 3 120, 120 इंटू 4 कितना आ जाएगा, 480, 480 किलो न्यूटन यहाँ पे आंसर आ जाएगा, वेरी सिंपल, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं dear. Good evening everyone, good evening, welcome to session.
रवि जी किसमें पूछ रहे हैं आप जनरल इंजीनियरिंग? बिल्कुल आती है जनरल इंजीनियरिंग। जनरल इंजीनियरिंग मतलब फिजिक्स वगैरह क्वेश्चन आ जाते हैं, फिजिक्स वगैरह में मतलब जो क्वेश्चन है ना, जनरल इंजीनियरिंग मतलब क्या, it's a part of mechanics, like physics general engineering में फिजिक्स जो है that is a part of mechanics. तो वहां पे पुली के क्वेश्चन, न्यूटन्स लॉ के क्वेश्चन, ये सब आ जाते हैं, लैडर वगैरह क्वेश्चन आ जाते हैं। चलिए आंसर करिए सब लोग फास्ट। मैं एकदम बढ़िया हूँ भाई, वेरी गुड। चलिए गाइस, तो देखते हैं यहाँ पर a square plane surface is 4 meter wide and 4 meter deep. It lies in a vertical plane in water and its upper edge is horizontal and coincide with the water surface. Estimate the total pressure on the plane surface. बहुत आसान सा क्वेश्चन। आज का डियर जो सेशन है आपके आईओएल के सेक्शन में बेसिकली वो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग पे है, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का सेशन है। <clears throat> तो आईओएल का जो सेशन है उसमें that is a part of industrial engineering. तो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का भी क्वेश्चन उसमें मैं करा दूंगा आपको, ताकि आपका एक सिलेबस आप कवर कर लें, लाइक जो आपका 50 क्वेश्चन आएगा उसको आप कवर कर लें, ठीक है। The square plane surface is 4 metre wide, कितना है? 4 मीटर का वाइड है और 4 मीटर का डीप है, यानी कि एरिया कितना हो गया? 16 metre square. It lies in the vertical plane and the water and its upper edge is horizontal and coincide with the water surface. इसकी जो अपर एज है ना वो वाटर के सरफेस पे टच कर रही है, कोइंसाइड कर रही है। आपसे पूछा estimate total pressure. Total pressure देखो गाइस, पूछा है टोटल प्रेशर, आपको आंसर दिया है किलो न्यूटन में, यानी कि अगेन आपसे हाइड्रोस्टैटिक फोर्स ही पूछा हुआ है। क्या पूछा है? Hydrostatic force. Now pressure is equal to force upon area. Pressure is rho g h, force is pressure is what? Rho g h, again it is force upon area, and you have to find out the hydrostatic force because this is in kilonewton. So force is what? What is hydrostatic force? It is rho into g into h into area. What is rho into g? So rho into g you can take like 1000 into 9.81 into area. Area is 4 into 4, कितना जाएगा? 16 into what is height? Height up to center, it is 4 meter high, means half, कितना जाएगा? 2 आ जाएगा। सॉल्व करिए, मुझे आंसर बताइए कितना आया। <clears throat> Please solve and tell me the answer fast. 320 आ रहा है, कितना आ रहा है बता दो यार, आंसर तो बता दो भाई। 320 आ रहा है, ओके। आपने 10 लिया है क्या? You have taken 10, take g equal to 9.81। I think the answer will be very close to 314। अगर 320 भी आ रहा होगा तब भी you have to choose the most appropriate answer. अगर आंसर uh, 320 भी आ रहा होगा तो you have to choose the most appropriate answer, वो आ जाएगा आपका 314, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। A stream function is given by psi equal to 2xy. The magnitude of velocity at 3 4 is. थोड़ा सा फास्ट कर लेते हैं गाइस, जल्दी जल्दी। HPCL JE 2019 and NPCIL 2019. आंसर करेंगे सब लोग फास्ट, जल्दी जल्दी। वेरी गुड कुलदीप, बहुत बढ़िया।
हाँ ठीक है Naveen, you have to select the most appropriate answer, even if it is 320, 314 is correct. Stream function guys आपको दिया है साई, साई की वैल्यू आपको दिया है कितना, 2xy। आपसे पूछा है the magnitude of velocity. Magnitude of velocity का मतलब क्या होता है गाइस, रिजल्टेंट वेलोसिटी, वो क्या होता है आपका u square plus v square. अब यहाँ पे u क्या हो जाएगा, देखिए u आपका हो जाता है del psi over del y with minus, minus of del psi over del y। तो कितना आ जाएगा ये, देखिए आ जाएगा आपका ये like minus of del psi over del y. So del psi over del y करेंगे तो आ जाएगा ये 2x, कितना आ जाएगा माइनस ऑफ 2x। और आपको किस पे पूछा है, 3 4 पे, x की वैल्यू कितनी है 3, तो ये कितना आ जाएगा माइनस सिक्स आ जाएगा। Now again find v, v is equal to what, del psi over del x। तो ये कितना आ जाएगा, x कांस्टेंट हो जाएगा, कितना आ जाएगा 2y। Y की वैल्यू आप किस बतानी है, y is equal to 4 बतानी है, तो बता दीजिए कितना आ जाएगा। यहाँ पे आ जाएगा ये आपका टू इंटू फोर कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। Now v is equal to 8, u is equal to minus 6. So calculate the resultant velocity, under root minus 6 का square plus 8 का square, 36 plus 64, 100 means 10. कितना आ जाएगा आंसर आपका 10 आ जाएगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए इसका आंसर करते हैं, देखते हैं कैसे सॉल्व होगा ये क्वेश्चन। सॉल्व करते हैं इसको। The water is flowing through a pipe having area areas 0.05 meter square and 0.01 meter square at a section 1 and a section 2 respectively. The rate of flow through the pipe is 50 liter per second in uh, section 1. The velocity at section 1 and 2 are, बताइए। At section 1 the discharge is 50 liter per second. Satinder साहब आप न्यूमेरिकल से डर रहे हैं, ऐसी उम्मीद तो नहीं थी। वैसे भी इतना आसान क्वेश्चन है डियर, इतना आसान क्वेश्चन है। देखो नीतीश ठोक दिया पहले ही। हम्म, क्या बात है डियर, बहुत बढ़िया आसान सा क्वेश्चन है। देखिए आपका यहाँ पे आपको पाइप दिया है और यहाँ पे एरिया वेलोसिटी इनलेट पे, एरिया वेलोसिटी एग्जिट पे आपको दिया है। सिंपल आप जानते हैं कि अगर अगर ये फ्लो हो रहा है यहाँ पे तो it has to satisfy continuity equation like a1 v1 is equal to a2 v2 and this is equal to what, q. Q is equal to AV. So it is A1 V1 is equal to A2 V2. From inlet to exit, one thing will one thing will be constant, that is discharge. Discharge क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। Now very simple question, apply Q1 is equal to A1 V1 ना। Q1 कितना है गाइस यहाँ पे, लाइक uh, कहाँ है Q1 यार, 50 litre per second. 50 litre per second means 50 into 10 to the power minus 3 metre cube per second, 50 into ten to the power minus three metre cube per second is equal to A one. तो ए वन क्या है गाइस, ये पाइप है तो pi by four D square इसका एरिया हो जाएगा। तो एरिया, अच्छा एरिया यहाँ पे आपको दिया हुआ है point five metre square, so this is point zero five into V one ना। You can calculate V one from here. So listen, point zero five, fifty divide by one thousand, point zero five, this will be cancelled, answer will be V one is equal to one. क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, one metre per second. Clear. Now again apply Q is equal to A two V two. So Q is again 5 10 to the power minus 3, A2 is what, 0.01 into V2. So this 0.01, this is 0.05, cancelled हो जाएगा, ये आ जाएगा 5, कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। Very simple question, just two line का क्वेश्चन है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं dear. Venturimeter works on the principle of, very good, works on the principle of Pascal's law, very good, बहुत बढ़िया, पास्कल्स लॉ, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो वेंचुरीमीटर जो गाइस हमारा होता है ये क्या करता है, डिस्चार्ज मेजर करता है। किस पे काम करता है ये, बर्नौली के प्रिंसिपल पे। किस पे काम करता है, बर्नौली के प्रिंसिपल पे। ठीक है, जिसमें कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट दोनों सेक्शन होते हैं और ये बर्नौली के प्रिंसिपल पे काम करता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए डियर आंसर करेंगे सब लोग फास्ट, जल्दी जल्दी एवरीवन। और ठीक है पायल, मैं आ, बच्चे मैं अगली बार मशीनरी का ही लेके आऊँगा, टर्बो मशीनरी का, डोंट वरी। तो मशीनरी भी बच्चे आसान है, इतना कुछ टफ नहीं है, बहुत आसान है वो भी। तो अगली बार हम मशीनरी का भी कर लेंगे। और मैंने मशीनरी पे सेशन लिया भी है, दो तीन सेशन है, तो अगर आप टेलीग्राम ग्रुप में है तो मैं आपको वीडियो शेयर कर दूंगा अपने ग्रुप में, आप देख लीजिएगा। The flow rate is 1 meter cube per second in a pipe of radius 1 meter. The velocity of the fluid is approximately. Very good answer. Very good. क्या आ जाएगा इस Q is equal to क्या हो जाता है, A into V आ जाएगा। आपसे वेलोसिटी पूछा है, वेलोसिटी क्या आ जाएगा, क्या पूछा है, वेलोसिटी पूछा ना भाई, यस वेलोसिटी पूछा क्या आ जाएगा, Q by A आ जाएगा। Q कितना है, 1 है, A क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर। तो यहाँ पे R कितना दिया है, 1 दिया है, सो 1 बाई पाई इंटू 1 का स्क्वायर, ये कट जाएगा, 1 बाई पाई आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 1 बाई पाई आ जाएगा आंसर, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, Clear? Okay, so the answer will be B. Next question. At what distance r you are getting the average velocity? MP sub engineer, MP engineer JE paper 2011, SSC JE 2014. Answer करेगा सभी लोग जल्दी जल्दी। ठीक है गाइस, तो देखिए यहाँ पे आप जानते हैं कि you average क्या होता है, ये होता है U max one minus R by R का होल स्क्वायर। आपसे पूछा है कि at what distance you will get the average velocity. Like ये फॉर्मूला होता है एक्चुअली you का, यू का फॉर्मूला होता है u is equal to U max one minus R, means one minus R by R का होल स्क्वायर। ठीक है, so it is saying that at what distance you will get u is equal to U average, and you all know that U average is equal to what, U max by two. U average क्या होता है, maximum by two is equal to U max. At the place of u, I am going to write u average because it is saying that at what place you will get the average velocity. So u बन जाएगा u average, और u average क्या होता है u max by 2. So it is u max by 2 is equal to u max 1 minus r by r, r का whole square. So u max, u max यहाँ से कट जाएगा। देखिए क्या बचेगा, क्या बचेगा यहाँ पर, <clears throat> यहाँ पर बचेगा 1 minus r square by r square, 1, 1 minus r by r का whole square. This is equal to 1 by 2. क्या बचेगा 1 by 2. और you can say here r by r का होल स्क्वायर क्या बचेगा 1 minus 1 by 2, again 1 by 2. और r by r, r by r क्या आ जाएगा वन बाई रूट टू, क्या आ जाएगा वन बाई रूट टू, या r is equal to r by root two. तो कहां मिलेगा वन बाई रूट टू क्या होता है guys point seven zero seven, point seven zero seven होता है r by root two. तो कितना आंसर आ जाएगा दिस वन। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Most essential feature of turbulent flow, answer करेंगे सब लोग जल्दी जल्दी fast. Most essential feature of turbulent flow. Yes, the turbulent flow occurs at very high velocity. Turbulent flow occurs at very high velocity because you know that Reynolds number क्या होता है? What is Reynolds number? It is rho V D by mu. For turbulent flow, the Reynolds number is very high, means more than 4000. Okay, so Reynolds number is very high. So if Reynolds number is, if velocity is very high, means Reynolds number is very high. So high velocity, uh, high velocity जो होता है that supports uh, turbulent flow. तो turbulent flow में velocity क्या होती है, बहुत ज्यादा हाई होती है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
What is flowing through a nozzle fitted at end of the pipe? The diameter of the nozzle is 0.1 meter and the head of the water at center of the nozzle is 100 meter. Nozzle के हेड पे जो वाटर uh, का हेड दिया है लाइक दैट इज 100 मीटर। कितना दिया है? 100 मीटर का वाटर का हेड है। आपसे पूछा है कि आप मुझे बताइए कि velocity of flow through the nozzle कितना हो जाएगा अगर कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी आपका है 0.95। ठीक है, चलिए आंसर करते हैं इसका फास्ट, जल्दी जल्दी सभी लोग। चलिए गाइस, इसका आंसर आप निकालेंगे तो आ जाएगा v equal to under root two G H आ जाएगा, इंटू सी वी भी कोएफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी। ठीक है, तो अंडर रूट टू इंटू जी ले लीजिए कितना, तो नाइन पॉइंट एट वन, टेन भी ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, टेन नाइन पॉइंट एट वन जो भी क्लोज आंसर आ जाए। इंटू एच कितना दिया है hundred metre, into C V, C V दिया है पॉइंट नाइन फाइव। सॉल्व करिएगा आप, मुझे बताइएगा इसका, इसका आंसर कितना आ रहा है। I think it is forty two point zero eight ना, I think option C will be correct. Yes, so option C यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलेगा इस, तो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, फिर सेशन को यहाँ पे एंड करते हैं। In a reaction turbine the discharge, a reaction turbine discharges 30 meter cube per second of water under a head of 10 meter with an overall efficiency of 92%. The power developed is. Answer करें सब लोग जल्दी जल्दी fast. Give me the answer fast. नहीं dear, I think answer is, answer must be A I think. So what is the overall efficiency? Overall efficiency आपकी क्या होती है guys? Shaft power upon water power. Water power क्या होता है? रो क्यू जी एच। बस everything is given to you. Overall efficiency आपको कितना दिया है? पॉइंट नाइन टू, नाइनटी टू परसेंट दिया है आपको। शाफ्ट की पावर आपसे पूछा हुआ है, पावर आपसे शाफ्ट की पूछा हुआ है, दिस वन आपसे पूछा हुआ है। So point nine two into rho into G कितना हो जाएगा? Nine eight one zero, one thousand into nine point eight one कितना हो जाएगा? Nine eight one zero. Discharge कितना है? थर्टी। डिस्चार्ज कितना है? थर्टी है। एंड हेड कितना है डियर यहाँ पर? टेन मीटर का हेड है। आप इसको सॉल्व करेंगे आपका आई थिंक आंसर आ जाएगा दिस वन, आंसर आ जाएगा आपका ए आ जाएगा। ठीक है, चलेगा तो सेशन को यहीं पे एंड करते हैं because I have another class from eight to nine that is on industrial engineering basically. चलिए तो सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much guys for joining session. आप सभी का मतलब thank you so much session में आने के लिए। तो चलिए यहाँ पे सेशन को एंड करते हैं और यस थैंक यू आप सभी का भी सेशन में आने के लिए। चलिए सेशन को यहाँ पे एंड करते हैं। और जो बच्चे, अगर आप बच्चे, अगर आप में से कोई ऐसा है जिसने मेरा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल है राहुल मिश्रा सर टेक्स्ट बुक, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। राहुल मिश्रा सर टेक्स्ट बुक आप देखेंगे चैट बॉक्स में तब भी आपको दिख जाएगा, ऊपर येलो कलर के लिंक में वहां पे पिन है वो आपको दिख जाएगा। ठीक है, राहुल मिश्रा सर टेक्स्ट बुक आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड कर दूंगा। ओके डियर, तो उसके बाद अगर आपको कोई वन स्टेप सॉल्यूशन चाहिए, यानी कि अगर आपको पूरा डिटेल में क्वेश्चन चाहिए और विद प्रॉपर सॉल्यूशन चाहिए एक बेहतरीन एक्सप्लेनेशन के साथ अगर आपको क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहिए और मॉक टेस्ट चाहिए, स्टडी नोट्स चाहिए, क्योंकि देखिए पढ़ने से हर चीज़ नहीं होती, जो होती है प्रैक्टिस सेट लगाने के, क्वेश्चन सेट लगाने से, तो उससे आपकी रिदम बनती है और आप डेफिनेटली एग्जाम में स्पीड से चीज़ें कर पाते हैं, ठीक है। तो ये सब गाइज आपको मिल जाएगा बहुत आसान, मतलब बहुत आसान प्राइस पे, बहुत सस्ते प्राइस पे। बस आपको जाना है टेक्स्ट बुक की वेबसाइट पे, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे आपको दिख जाएगा ae je mechanical का लिंक, उस पर आप क्लिक करिएगा, मेरा कोड यूज करिएगा RMISHRA, और आपको जो भी इस समय सर्टन डिस्काउंट चल रहा है, जो भी इस समय एक्स्ट्रा डिस्काउंट चल रहा है विद एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। ओके, तो चलिए मिलते हैं आप सभी से अभी पाँच मिनट के बाद एट टू नाइन के सेशन में। Thank you so much, have a good day, take care and bye bye. Yes, we are having a class from eight to nine, that is pure on industrial engineering. Okay, so thank you so much guys, have a good day and take care, bye bye.